देश में कोरोना संक्रमण तेजी से फैलने की प्रमुख वजहों में से पिछले महीने हुए चुनाव और कुंभ भी है। ये बात विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि WHO की रिपोर्ट से भी साबित हो गई है। कोरोना को लेकर WHO की तरफ से बुधवार को जारी अपडेट में कहा गया है कि भारत में कोरोना संक्रमण बढ़ने के पीछे कई संभावित वजह है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के वीकली अपडेट में कहा गया है कि भारत के कोरोना पॉजिटिव सैंपल्स में से शून्य दशमलव एक प्रतिशत को global initiative on sharing all influenza data पर सीक्वेंस किया गया था ताकि कोरोना वेरिएंट्स का पता लगाया जा सके। इसमें सामने आया कि बी वन वन सेवन और बी वन सिक्स वन टू जैसे कई वेरिएंट्स की वजह से भारत में कोरोना के मामलों में बढ़ोतरी हुई। WHO के मुताबिक अप्रैल के आखिर तक भारत में कोरोना के 21 प्रतिशत केसों में B one six one seven one variant और 7 परसेंट में B one six one seven two पाया गया। ये बात भी सामने आई कि दूसरे वेरिएंट्स के मुकाबले ये दोनों वेरिएंट्स की ग्रोथ रेट काफी ज्यादा है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के मुताबिक भारत के बाद बी वन सिक्स वन सेवन के सबसे ज्यादा मामले ब्रिटेन में आए हैं। दुनिया भर में कोरोना की स्थिति को लेकर विश्व स्वास्थ्य संगठन का ये कहना है कि पिछले हफ्ते संक्रमण के नए मामलों और मौतों में थोड़ी कमी आई है। इस दौरान 55 लाख नए केस आए हैं और नब्बे हजार लोगों की जान गई। कुल केसों में 50 प्रतिशत मामले और 30 प्रतिशत मौतें भारत में हुई है। पिछले हफ्ते साउथ ईस्ट एशिया के कुल मामलों में से पंचानवे फीसदी भारत के थे और कुल मौतों में से तिरानवे फीसदी मौतें भारत में हुई थी।